दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है exams with MSc YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में हम एक स्पेशल avart sarni आपके साथ साझा करने जा रहे हैं, आपको दिखाने जा रहे हैं कि बहुत ही अच्छी avart sarni जो अभी रिसेंटली ही बनाई गई है। और इस avart sarni, इस periodic table का पर्पज़ ये है कि स्टूडेंट्स, Chemistry के स्टूडेंट्स जान सकें तत्वों के बारे में। ढेर सारे हमें ऐसे तत्व होते हैं जिनके बारे में हमें कोई ख़ास जानकारी नहीं होती, हमें केवल कुछ मुख्य तत्वों के बारे में जानकारी होती है। लेकिन ये avart sarni आपको हर एक तत्व के बारे में बहुत कुछ बताती है। तो चलिए हम आज की इस avart sarni को, इस मॉडर्न avart sarni को बिना किसी टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं और हर एक तत्व कहाँ प्राप्त होता है, उसकी फिजिकल स्टेट क्या है, इसको याद रखना बहुत ही आसान होगा। और उन तत्वों से क्या-क्या चीज़ें बनती हैं, उन तत्वों का कहाँ का यूज़ होता है, उन तत्वों से क्या-क्या, अ, उपकरण बनते हैं, ये सारी चीज़ें आपको इस avart sarni में मिल जाएंगी और उम्मीद करते हैं कि आपको याद भी वहीं हो जाएंगी। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर आपको कुछ संकेत आपको याद रखना पड़ेंगे। इस avart sarni जो आई है हमारी, उसमें लिखा होगा इस तरह से, अगर सॉलिड है तो आपको ये वाला साइन बना होगा, अगर लिक्विड है तो फिर ये वाला साइन बना होगा, अगर गैस है तो फिर ये वाला साइन बना होगा। अब यहाँ पर कहीं कहीं पर आपको ह्यूमन बॉडी का साइन मिलेगा, तो इसका मतलब है कि ये तत्व तो ह्यूमन बॉडी में प्रेजेंट है, ह्यूमन बॉडी में ये उपस्थित है। दूसरा है आपका अर्थ क्रस्ट, यानी कि अगर ये पृथ्वी का चिन्ह बना होगा तो यानी कि ये पृथ्वी की सतह में पाई जाएगी। टॉप एट एलिमेंट्स जो होते हैं हमारे अर्थ क्रस्ट में, पृथ्वी की सतह में जो टॉप आठ एलिमेंट हैं, आठ तत्व हैं, उसमें ये शामिल है या नहीं, ये शो करता है कि तत्व मैग्नेटिक है या नहीं। नोटे, अ, नोबल मेटल्स यानी कि उत्कृष्ट धातुएं, ये वाला चिन्ह शो करेगा कि रेडियो एक्टिव है कि नहीं। आगे बढ़ते हैं हम दोस्तों, ये वाला, ये वाला साइन शो करता है, ये वाला साइन शो करता है कि only trace, traces found in nature, यानी कि less than a million percent of earth crust, बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है। Only traces found in nature, यानी कि प्रकृति में बहुत ही बहुत ही सूक्ष्म मात्रा में पाया जा सकता है। क्रॉस अगर है तो नेवर फाउंड इन नेचर, कभी भी नेचर में पाया नहीं जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, हम अपने एस ब्लॉक से शुरू करेंगे। और एस ब्लॉक में सबसे पहले हमारा पिक्चोरियल, यानी कि पिक्चरों के साथ इनको अटैच किया गया है और इनसे हमें क्या-क्या जानकारी मिलेगी। पिक्चोरियल रिप्रेजेंटेशन है यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या-क्या जानकारी हमें मिल सकती है चलिए देखते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन लिखा हुआ है, यहाँ पे हाइड्रोजन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे लिखा हुआ है सन एंड स्टार्स, सूरज और तारों में जो नाभिकीय संलयन होता है, न्यूक्लियर फ्यूजन होता है, वहाँ पर हाइड्रोजन काफ़ी मात्रा में पाई जाती है। यहाँ पर देख सकते हैं कि गैसीय अवस्था प्रदर्शित करती है और ये ह्यूमन बॉडी बनी हुई है, तो ये मानव शरीर में भी पाया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे बढ़ेंगे तो आपको मिलेगा लिथियम। लिथियम से लिथियम बैटरीज बनती हैं। ये एक मेटेलिक सॉलिड है, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एक धात्विक ठोस है, जैसे लोहे जैसा ठोस है, आप इस तरह से बोल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, सोडियम यहाँ पर आप देख सकते हैं। सोडियम देख पा रहे होंगे तो सोडियम तो हमें पता है कि नमक में पाया जाता है, सॉल्ट में सोडियम पाया जाता है। और जो टॉप एट एलिमेंट्स हैं, टॉप के जो आठ तत्व हैं उनमें हमारा सोडियम भी रहता है। पोटेशियम फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में पाया जाता है, सॉलिड है, मानव शरीर में भी पाया जाता है और टॉप एलिमेंट्स में, टॉप आठ एलिमेंट्स में भी है। टॉप एट एलिमेंट्स जो हैं हमारे, जो अर्थ क्रस्ट यानी कि पृथ्वी की सतह में पाए जाते हैं, वहाँ पर होता है। नेक्स्ट है हमारा रुबिडियम। दोस्तों जो हमें मुख्य तत्व हैं जैसे पोटेशियम हो गया, सोडियम हो गया, हाइड्रोजन हो गया, क्लोरीन हो गया, इन सब के बारे में हम जानते हैं, लेकिन बहुत सारे तत्व ऐसे हैं, ऑस्मियम, रीनियम, रदरफोर्डियम, इनके बारे में नहीं जानते, तो उन तत्वों के बारे में जानकारी अर्जित करने के लिए ये periodic table काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर आप लिखा हुआ है रुबिडियम, तो रुबिडियम के बारे में नहीं पता, ग्लोबल नेविगेशन में इसका इस्तेमाल होता है, ग्लोबल नेविगेशन में इसका यूज़ होता है, जीपीएस वगैरह जो सिस्टम होते हैं वहाँ पर इसका यूज़ होता है। यहाँ पर लिखा हुआ है मेटेलिक सॉलिड है रुबिडियम। सीजियम को आप देख सकते हैं कि सीजियम यहाँ पर दिया हुआ है, सीजियम यहाँ पर दिया हुआ है कि एटॉमिक क्लॉक्स जो परमाणु घड़ियाँ होती हैं वो सीजियम से बनाई जाती हैं, और ये येलोइश सॉलिड है, येलो कलर का सॉलिड है। फ्रेंसियम, फ्रेंसियम से लेज़र एटम ट्रैप्स बनाए जाते हैं, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है और रेडियो एक्टिव है। ये जो साइन है ये येलो और रेड कलर का, ये शो करता है कि ये तत्व तो रेडियो एक्टिव है या नहीं, और ये तत्व, ये जो है ये शो कर, शो करता है, प्रदर्शित करता है कि ये मेटेलिक सॉलिड है। एक बार फिर से आपको चिन्ह आपको सही से देखना पड़ेंगे। जैसे यहाँ पर ये देख रहे हैं आपकी कोई भी तत्व ह्यूमन बॉडी में प्रेजेंस है तो ये वाला साइन होगा, अगर अर्थ क्रस्ट में है तो ये वाला साइन होगा, मैग्नेटिक है यानी कि चुंबकीय गुण है तो ये वाला साइन होगा, नोबल मेटल है तो ये वाला साइन होगा, रेडियो एक्टिव है तो ये वाला, only traces found in nature बहुत ही कम मात्रा में अगर पाया जाता होगा तो ये वाला sign, never found in nature अगर कभी नहीं पाया गया, केवल मानव निर्मित है, तो फिर हमें ये क्रॉस वाला, रेड क्रॉस वाला साइन मिलेगा उस तत्व के आगे। चलिए हम शुरू करते हैं अपने क्षारीय मृदा धातु हैं। तो क्षारीय मृदा धातु में आप देख सकते हैं यहाँ पे बेरिलियम लिखा हुआ है और ये एमेराल्ड्स में आपको मिलेगा, ये एक सॉलिड है। अब चलते हैं हम अपने मैग्नीशियम की तरफ। मैग्नीशियम में आप देख सकते हैं मैग्नीशियम कहाँ पाया जाता है, क्लोरोफिल में पाया जाता है, और जो टॉप एट एलिमेंट्स हैं, जो आठ मुख्य तत्व हैं पृथ्वी की सतह में, वहाँ पर आपको मैग्नीशियम पाया ही पाया जाएगा। अब बढ़ते हैं हम कैल्शियम की तरफ। कैल्शियम में क्या है दोस्तों, कैल्शियम हमारा शेल्स और बोन्स, जो हमारे मोलस्क होते हैं, समुद्री जीव जो होते हैं हमारे घोंघा और सीपी, उनके जो शेल होते हैं वो बने होते हैं, हड्डियाँ बनी होती है कैल्शियम की, मानव शरीर में पाया जाता है। जो टॉप एलिमेंट है अर्थ क्रस्ट के, वहाँ भी पाया जाता है। स्ट्रॉन्शियम, स्ट्रॉन्शियम यहाँ पर देख सकते हैं सॉलिड है और फायर वर्क।
में आपको पटाखे बनाने में इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा बेरियम। बेरियम हमारा एक्सरे डायग्नोसिस में इस यूज़ किया जाता है, एक्सरे डायग्नोसिस में यूज़ किया जाता है, सॉलिड स्टेट में है। रेडियम, रेडियम दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं रेडियो एक्टिव है और ट्रेस एलिमेंट है, बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है। ल्यूमिनस, ल्यूमिनस वॉचेस, चमकने वाली घड़ियों को बनाने में इसका यूज़ होता है। अब अपने डी ब्लॉक को स्टार्ट करते हैं। डी को अगर हम रहने दें, हम पी पे चलते हैं। पी को हम करेंगे पहले। पी में यहाँ पर आप देख सकते हैं बोरॉन। तो बोरॉन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ब्लैक कलर का सॉलिड है, ये एक ब्लैक कलर का सॉलिड है। एक बार फिर से हम आ, इसके जो हमारे साइंस हैं या उनको देखना पसंद करेंगे कि संकेत चिन्ह के मेटालिक सॉलिड है और ये कलर भी यहाँ पर शो होगा, तो ज़रूर ये ब्लैक कलर का सॉलिड है हमारा बोरॉन। बोरॉन एक ब्लैक कलर का सॉलिड है दोस्तों। इस इनसे बनता क्या है? इनसे बनते हैं स्पोर्ट्स के सामान, बैडमिंटन वगैरह इनसे बनाए जाते हैं। दूसरा हमारा आता है एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम सॉलिड है, चमकीला सॉलिड है, हमें पता ही है। एल्यूमिनियम के बर्तन हम देखें, टॉप एट एलिमेंट्स जो हैं पृथ्वी की सतह में, उनमें है हमारा एल्यूमिनियम। एरोप्लेन्स बनते हैं इसके, एरोप्लेन्स के पार्ट्स बनते हैं हल्के वाले। और गैलियम की बात करें तो light emitting diodes, LED, LEDs बनती हैं हमारी गैलियम से, और ये चमकीला सॉलिड है। यहाँ पर आप ये चिन्ह देख पा रहे होंगे, चमकीला सॉलिड है। इसके बाद इंडियम, इंडियम का क्या होता है दोस्तों पता ही नहीं था। अब आप देखिए कि लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्लेज जो एलसीडीज होती हैं, गैलियम से एलईडीज बनती हैं और इंडियम से एलसीडीज बनती हैं, जो हमारी स्क्रीन्स होती हैं वो बनती हैं हमारे इंडियम से। अब हम बात करते हैं अपने थैलियम की। तो थैलियम से हमारा क्या बनता है दोस्तों? लो टेम्परेचर थर्मामीटर, कम ताप को मापने वाले थर्मामीटर बनते हैं, और ये क्या है? एक सॉलिड है। अब हम आप नेक्स्ट हम ग्रुप में चलते हैं जो हमारा है कार्बन परिवार। कार्बन दोस्तों ब्लैक, कार्बन ब्लैक सॉलिड है। बेसिस ऑफ लाइफ मॉलिक्यूल, जो हमारे जैव अणु हैं उनका जो बेसिक पार्ट है वो कार्बन होता है, ये तो पता ही होगा सबको। सिलिकॉन आता है, top eight elements of crust में आता है, स्टोन्स में पाया जाता है, पत्थरों में, मिट्टी में और सॉइल्स में ये आपका मिलेगा। अलग अलग प्रकार की मिट्टियों में हमारा सिलिकॉन मिल जाता है। सिलिका जो हमारा होता है वो मुख्य रूप से रेत ही होती है। अब देखते हैं दोस्तों जर्मेनियम, सेमीकंडक्टर इलेक्ट्रॉनिक्स बनते हैं जर्मेनियम के, और ये एक सॉलिड है चमकीला। टिन दोस्तों प्लेटेड फूड कैंस इसके बनते हैं। टिन के, टिन के डब्बे ही तो बनते हैं, और क्या बनता है? टिन के डब्बे ही बनते हैं, उसमें फूड भरो या आप तेल भरो, कुछ भी भरो, टिन के डब्बे, टिन एसेंट टिन के आपके डब्बे बनते हैं। फिर आता है आपका लेड। लेड में क्या होता है कि ये भी एक सॉलिड है और इससे वेट्स बनते हैं, जिम वगैरह के इक्विपमेंट, जिम वगैरह के उपकरण इसके बनते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट ग्रुप हमारा आता है नाइट्रोजन परिवार। तो नाइट्रोजन परिवार में आप देख रहे हैं कि प्रोटीन जो होते हैं उसमें नाइट्रोजन काफ़ी मात्रा में पाई जाती है। तो यहाँ पे मसल्स दिखा रहा है ह्यूमन मसल्स, तो प्रोटीन में नाइट्रोजन पाई ही पाई जानी है। और ये गैसीय अवस्था में यहाँ पे आपको शो कर रहा है, ये गैसीय अवस्था में और ह्यूमन बॉडी में भी पाया जाता है। अगला हमारा दोस्तों है फास्फोरस। तो ये वाइट सॉलिड है, ह्यूमन बॉडी में भी पाया जाता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बोन्स में, बोन्स में ये काफ़ी मात्रा में फास्फोरस होता है। आर्सेनिक, दोस्तों आर्सेनिक सॉलिड तो है लेकिन ये एक पॉइजन है, जहर की तरह कार्य करता है। नेक्स्ट है हमारा एंटीमनी। तो एंटीमनी से हमारी कार की बैटरीज बनती हैं, एंटीमनी से कार की बैटरीज बनती हैं, सॉलिड तो है ये। बिस्मथ हमारा क्या है, बिस्मथ से दोस्तों हमारे फायर स्प्रिंकल्स बनते हैं, ये भी एक सॉलिड है। अब हम चलते हैं अपने ऑक्सीजन फैमिली यानी कि चालकोजन्स की तरफ। तो चालकोजन में हमारे क्या क्या होता है देख सकते हैं आपकी गैसीय अवस्था में पाया जाता है, ह्यूमन बॉडी में पाया जाता है। जो टॉप एलिमेंट्स हैं आठ अर्थ क्रस्ट पृथ्वी की सतह में, वहाँ पर ये है। वायु में पाया जाता है, ठीक है, और एयर में आपकी ऑक्सीजन पाई ही पाई जानी है दोस्तों। दूसरा आता है हमारा सल्फर। सल्फर जो है अंडे में पाया जाता है, अंडों में काफ़ी मात्रा में सल्फर पाया जाता है और ये है क्या, येलो कलर का सॉलिड है। सेलेनियम, सेलेनियम से आपकी कॉपियर्स बनते हैं। सेलेनियम का जो फोटोकॉपियर्स होते हैं, हमारी ज़ेरॉक्स मशीन, वहाँ पर सेलेनियम का इस्तेमाल होता है, सेलेनियम का यूज़ वहाँ पर काफ़ी मात्रा में होता है। ये चमकीला कलर का सॉलिड ही है। नेक्स्ट आता है हमारा टेर्यूलियम। देखो टेर्यूलियम से क्या क्या बनता है दोस्तों, टेर्यूलियम से थर्मो इलेक्ट्रिक कूलर्स बनते हैं, पोलो, पोलोनियम से एंटी स्टैटिक ब्रशेस बनते हैं। अब हमारे हेलोजन स्टार्ट होते हैं। हेलोजन्स में हम देख सकते हैं कि हेलोजन्स हमारे फ्लोरीन, फ्लोरीन गैस है और टूथपेस्ट में काफ़ी ज़्यादा फ्लोराइड्स का यूज़ होता है। फिर आता है क्लोरीन। क्लोरीन भी एक गैस है, ह्यूमन बॉडी में भी पाई जाती है, स्विमिंग पूल्स में आपको क्लोरीन्स मिल जाएगी क्योंकि ये घुलित अवस्था में पाई जाती है। ब्रोमीन दोस्तों लाल कलर का लिक्विड है, ब्रोमीन लाल कलर का लिक्विड है और फोटोग्राफी फिल्म में इसका यूज़ होता है। आयोडीन, आयोडीन डिसइनफेक्टेंट है, यानी कि जीवाणुनाशक आप एक तरह से बोल सकते हैं, इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। और ये बैंगनी कलर का एक लिक्विड है, बैंगनी कलर का सॉलिड यहाँ पर साइन बना हुआ है, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन है यहाँ पे, ये बैंगनी कलर का सॉलिड है लेकिन ये इसको हम जब घोल देते हैं तो आपका ये लिक्विड स्टेट में आ जाएगा। अब आता है आपका एस्टेटीन। तो एस्टेटीन में आपका ये सॉलिड है, रेडियो एक्टिव है और बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है। रेडियो एक्टिव मेडिसिन्स जो हमारी बनती हैं वो एस्टेटीन की बनती हैं। अब हम आपके चलते हैं अक्रिय गैसों की तरफ, जो हमारी नोबल गैसेज हैं, समूह अट्ठारह। तो नोबल गैसेज में जो हीलियम है बलून्स में भरी जाती है, नियॉन भी एक, सारी गैसें ही हैं मोनो एटॉमिक है तो आपको पता ही होगा।
नियॉन एडवर्टाइजिंग साइंस में, आर्गन लाइट बल्ब्स में, क्रिप्टन क्रिप्टन जो होते हैं वो आपका फ्लैश लाइट्स बनती हैं क्रिप्टन की, और जीनॉन की आपकी हाई इंटेंसिटी लैम्प बनते हैं, ये भी एक गैस है। और रेडॉन की बात करें, रेडॉन की बात करें तो सर्जिकल इम्प्लांट्स जो बनते हैं आपके रेडॉन के बनते हैं, कैंसर वगैरह के उपचार में भी रेडॉन का यूज़ होता है। और ये रेडियो एक्टिव तत्व है और गैस है, सारी गैसें ही हैं, अक्रिय गैसें सारी गैसें हैं। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर नीचे एक ये लाइन दी हुई है जहाँ पर कौन-कौन से तत्व हैं। यहाँ पर है आपका रदरफोर्डियम, यहाँ पर है रदरफोर्डियम, डबनियम, सिबॉर्गियम, बोरियम, हैसियम और मीटनेरियम और डैरमेस्टेडियम, रोटेंजियम, कॉपरनिकम और, और लास्ट में आता है आपका निहोनियम, निहोनियम और फ्लेरोवियम और मॉस्कोवियम और, और आता है, नाम नहीं लिए जाते हैं, नाम नहीं ले पा रहे, और आता है आपका लिवरमोनियम, फिर आता है टेंसिनीन, टेन, टेनेसीन और ऑर्गेनेसन। तो ये दोस्तों सारे तत्व आपके मानव निर्मित हैं, कभी ना कभी मानव द्वारा निर्मित किए गए, ये रेडियो एक्टिव हैं और कभी भी नेचुरली नहीं पाए जाते। ये सारे तत्वों का ये मतलब है। जो ऊपर हमारा क्रॉस का चिन्ह था रेड कलर का, वहाँ पर इसका मतलब यही था कि मानव निर्मित है, कभी भी नेचुरली ये नहीं एग्जिस्ट करते, नेचुरली नहीं पाए जाते। डी ब्लॉक चलते हैं दोस्तों, डी ब्लॉक चलिए, रिक्शा घुमाइए और डी ब्लॉक चलते हैं। तो डी ब्लॉक में हमारा सबसे पहले स्टार्ट होता है स्कैंडियम। डी ब्लॉक में स्कैंडियम होता है तो दोस्तों साइकिल के पार्ट्स बनते हैं, सॉलिड है एक। टाइटेनियम से एरोस्पेस के पार्ट्स बनते हैं, वेनेडियम से स्प्रिंग्स बनती हैं, क्रोमियम से स्टेनलेस स्टील में मिलाई जाती है, मैंगनीज से अर्थ मूवर्स बनते हैं, आयरन तो पता ही है स्टील के स्ट्रक्चर बनते हैं, कोबाल्ट, कोबाल्ट आपका मैग्नेट में होता ही होता है, निकिल से आपके सिक्के वगैरह बनते हैं, कोबाल्ट मैग्नेट, निकिल से कॉइन्स बनती हैं, कॉपर से इलेक्ट्रिक वायर्स बनते हैं, तार बनते हैं ना कॉपर के, और जिंक से हमारे ब्रास बनते हैं, यानी कि बाजे जो बजाए जाते हैं वहाँ पर जिंक का काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। अब चलते हैं हम, अब चलते हैं हम येट्रियम पे। आप यहाँ से होगा, येट्रियम से आपके लेज़र्स बनते हैं, जिरकोनियम से केमिकल पाइपलाइंस बनती हैं, नियोबियम से मैगलेव ट्रेन्स बनती हैं, मोलिब्डेनम से कटिंग टूल्स कैंची वगैरह बनती हैं, टेक टेक्नीशियम से रेडियो एक्टिव डायग्नोसिस रोगों का पता लगाया जाता है, तकनीक, तकनीक द्वारा रो, रोगों का पता लगा सकते हैं टेक टेक्नीटियम से, और ये रेडियो एक्टिव है और कभी भी नेचुरली नहीं पाया गया है और ये केवल मानव निर्मित है। रूथीनियम इलेक्ट्रिक स्विच बनते हैं, रोडियम से आपके सर्च लाइट रिफ्लेक्टर्स बनते हैं, पैलेडियम एक सॉलिड है, और पॉल्यूशन कंट्रोल में, पॉल्यूशन कंट्रोल में आपका यूज़ होता है पैलेडियम। और सिल्वर, सिल्वर पता ही है, चांदी आपका सिल्वर वाइट कलर का सॉलिड होता है, ज्वेलरी में इसका यूज़ होता है। कैडमियम पेंट्स में इसका यूज़ होता है, कैडमियम पेंट्स में इसका यूज़ होता है। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, हाफनियम। हाफनियम आपका न्यूक्लियर सबमराइंस में यूज़ होता है, जो समुद्र के नीचे आपके पनडुब्बियाँ वगैरह चलती हैं, वहाँ पर हाफनियम का यूज़ होता है, सॉलिड है उसके पार्ट्स बनाने में यूज़ होता है। टेंटलम का मोबाइल फ़ोन्स बनते हैं, टंगस्टन से लैम्प फिलामेंट्स बनते हैं, रीनियम से रॉकेट इंजन्स बनते हैं, ऑस्मियम से पेन के पॉइंट, पेन का जो पॉइंट होता है वो ऑस्मियम से बनता, रीनियम से, सॉरी ऑस्मियम से बनता है, और इरीडियम से आपके स्पार्क प्लग्स बनते हैं। प्लेटिनम, प्लेटिनम से हमारे जो लैब का सामान है, लैब के उपकरण है, लैबवेयर बनते हैं। गोल्ड से हमारे पता ही है सोना चांदी हार बनते हैं, और मरकरी से हमारे थर्मोमीटर्स बनते हैं। तो दोस्तों ये हमारी पूरी आपकी अभी डी ब्लॉक समाप्त हुआ है, और डी ब्लॉक के बाद हम चलते हैं अपने गाड़ी घुमाते हुए, अब चलेंगे लैंथेनाइड और एक्टिनाइड की तरफ। ये भी ज़रूरी बताना दोस्तों, लैंथेनम है, लैंथेनम जो है हमारा लैंथेनम, लैंथेनम से दोस्तों लैंथेनम एक सॉलिड, दोस्तों ये, ये तो आपको पता होगा कि ये आपके रेयर अर्थ मेटल हैं, एक्टिनाइड मेटल्स हैं। लैंथेनाइड और एक्टिनाइड्स 14 14 14 14 28 एलिमेंट्स होते हैं और इनका बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है अच्छे से, लेकिन हमें पता नहीं रहता कि इनका क्या यूज़ है, तो हम इसको स्किप कर देते हैं, ध्यान भी नहीं रखते, तो कहीं ना कहीं हमारा Chemistry में इंटरेस्ट घटता चला जाता है। तो शुरू करते हैं हम अपने एफ ब्लॉक को। तो लैंथेनम से टेलीस्कोप लेंसेज बनते हैं, सीरियम से लाइट फ्लिंट्स बनते हैं, लाइटर्स वगैरह जो पत्थर होते हैं, और प्रेसियोडाइमियम से आपके टॉर्च वर्कर्स आई ग्लासेस, जो ये टॉर्च वर्कर्स जो आपके आई ग्लासेस होंगे वो बनेंगे, चश्मे का जो काम होगा वो आपके बनेगा। इसके बाद नियोडाइमियम से इलेक्ट्रिक मोटर मैग्नेट बनेगा, थोड़ा सा और जूम करने की आवश्यकता है। फिर आपका आता है प्रोमीथियम से ल्यूमिनस डायल, चमकने वाले घड़ियाँ जो होती हैं या मीटर्स होते हैं वो बनते हैं। समारियम से इलेक्ट्रिक मोटर मैग्नेट बनते हैं, यूरोपियम से कलर टेलीविज़न के पार्ट्स बनते हैं, गैडोलिनियम से MRI diagnosis, magnetic resonance imagine, imaging जो होती है वो होती है, उसमें गैडोलिनियम का यूज़ होता है। टर्बियम से फ्लोरोसेंट लैंप्स बनते हैं, और डिस, डिस्प्रोसियम, डिस्प्रोसियम से स्मार्ट मटेरियल एक्टू, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, एक्चुएटर्स बनते हैं। होलियम में आपके लेज़र सर्जरी में यूज़ होता है। अर्बियम से ऑप्टिकल फाइबर कम्युनिकेशन होता है। फिजिक्स में आपने पढ़ा होगा प्रकाशीय तंतु या ऑप्टिकल फाइबर। थूलियम से लेज़र सर्जरी होती है, यटरबियम से साइंटिफिक फाइबर लेज़र्स बनते हैं और ल्यूटीशियम, ल्यूटीशियम से बनता है आपका photodynamic medicine, photodynamic medicine lutetium. ये सारे सॉलिड हैं, आप वहाँ पर यहाँ पर ये वाले साइन आप देख सकते हैं। और अब लास्ट में चलते हैं हम अपने एक्टिनाइट्स की तरफ। तो एक्टिनाइट्स में एक्टिनियम जो है हमारा, एक्टिनियम से रेडियो एक्टिव यानी कि रेडियो एक्टिव औषधियाँ बनती हैं। थोरियम, ये सारे रेडियो एक्टिव हम देख सकते हैं। ये वाला जो रेड और येलो कलर का साइन है ये रेडियो एक्टिविटी दर्शाता है तत्वों की। गैस लैम्प मेंटल्स बनते हैं थोरियम के। प्रोटैक्टिनियम से आपके रेडियो एक्टिव वेस्ट में रहता है। और ये देख सकते हैं यहाँ पर ये जो साइन है क्रॉस वाला, इस तरह से छोटा सा साइन आपको ब्लू कलर का दिख रहा होगा, यानी कि ये भी मानव निर्मित है और कभी भी प्राकृतिक रूप से नहीं पाया जाता। यूरेनियम से न्यूक्लियर पावर बनता है, आपको पता है न्यूक्लियर नाभिकीय ऊर्जा का उत्पादन होता है, उसमें यूरेनियम का यूज़ होता है और ये भी रेडियो एक्टिव है। नेपच्यूनियम, जो भी हमारे एक्टिनाइट्स हैं वो हमारे सारे के सारे आपके रेडियो एक्टिव ही होते हैं। नेपच्यूनियम रेडियो एक्टिव वेस्ट में, प्लूटोनियम न्यूक्लियर वेपन्स परमाणु हथियार वगैरह बनाए जाते हैं। और सॉलिड है, रेडियो एक्टिव है और नेग्लिजिबल है, मानव निर्मित है। इसके बाद अमेरिकम, अमेरिशियम है, ये अमेरिकम है, आप देख लेना इसको थोड़ा। स्मोक डिटेक्टर्स में धुआं का पता लगाने में इसका यूज़ होता है। क्यूरियम मिनरल एनालाइज़र, खनिजों का विश्लेषण करने में इसका यूज़ होता है। और यहाँ पे ये जो रेड क्रॉस है, ये रेड क्रॉस बताता था कि काफ़ी कम मात्रा में पाया जाता है। बर्केलियम रेडियो एक्टिव वेस्ट में रहेगा, रेडियो एक्टिव वेस्ट में पाया जाएगा। इसके बाद है आपका कैलिफोर्नियम। कैलिफोर्नियम भी एक मिनरल एनालाइज़र है कि कौन सा खनिज कहाँ पर है। अगर कहीं पे लोहा है तो उसको डिटेक्ट करने में, पता लगाने में, सोना है, चांदी है, जो भी खनिज पदार्थ है हमारे, बॉक्साइट मान लीजिए कहीं मिल गया तो उसका यूज़ करने, उसका पता लगाने के लिए हमें ये यूज़ होता है। इसके बाद आइंस्टाइनियम, फर्मियम, मेंडलीवियम, नोबेलियम और लॉरेंशियम। लॉरेंशियम ये है आपका, देखिए रेडियो एक्टिव है, ये सारे के सारे रेडियो एक्टिव है। नेवर फाउंड इन नेचर, कभी प्रकृति में नहीं पाए गए। No uses except atomic research. और परमाणु, परमाणु ऊर्जा के जो सर्च होती हैं, एटॉमिक रिसर्च, परमाणु खोजें जो होती हैं जिनसे परमाणु बम वगैरह बनते हैं, उसके अलावा इसका कोई यूज़ नहीं होता। सारे के सारे रेडियो एक्टिव हैं और बहुत ही कम मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों अब आप कहेंगे कि इसका आप पीडीएफ सेंड करो, तो दोस्तों अभी फ़िलहाल पीडीएफ नहीं है, लेकिन भविष्य में मैं कोशिश करूंगा कि इस बेहतरीन आवर्त सारणी का पीडीएफ मिल जाए। वैसे यहाँ पर मैं सेट कर देता हूँ, आप स्क्रीनशॉट लेकर अभी आप इसको रख सकते हैं। ये यहाँ से आप स्क्रीनशॉट लीजिएगा तो सारे के सारे तत्व और इनके यूजेस आ जाएंगे। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपने इस आवर्त सारणी से बहुत कुछ सीखा होगा और ये पास के एक सरकारी स्कूल में मैं दे के आने वाला हूँ ताकि Chemistry में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट बढ़े। सारे तत्वों का कुछ ना कुछ यूज़ बताया गया है। इन्हीं तत्वों की और भी जानकारी एक वीडियो और है, एक आवर्त सारणी से जुड़ी जानकारी और है अच्छी सी, जिसको मैं आपके साथ शेयर ज़रूर करूंगा टाइम मिलते ही। तो मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में। कैसी लगी आपको ये वीडियो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह के मज़ेदार important video, question paper, PDF वगैरह प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल Exams with MS को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thanks for watching and listening me and good luck for your future. Thank you, bye bye. चिल्लाते चिल्लाते थक गए, 21 मिनट की वीडियो हो चुकी है। Thank you दोस्तों एंड बाय बाय। लाइक वाइक अगर हो पाए तो कर दीजिएगा, ना पसंद आए तो कोई बात नहीं, डिसलाइक भी आप कर सकते हैं।